हेलो एवरीवन, दोस्तों अगर आप लोग C S E B J E का एग्ज़ाम देने जाने वाले हैं तो उससे पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है आपके लिए। इस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, बहुत ही काम का वीडियो है आपके लिए। जो अपडेट बता दूं आपको मैं कि अगर आप अभी एग्ज़ाम दिलाया नहीं अगर आपने, और अगर दिलाने जा रहे हैं तो उसके लिए इंपॉर्टेंट अपडेट यही थी कि अगर आपने अपने एडमिट कार्ड को अच्छे से पढ़ा होगा तो उस पर एक चीज़ लिखी गई थी कि जो आपके मार्क्स को बहुत कम कर सकती है। अगर आप उसको ध्यान नहीं देंगे तो आपके जो मार्क्स हैं बहुत हद तक कम हो सकते हैं। और वो अपडेट ये है कि अपने एडमिट कार्ड के पीछे में अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर एक लाइन लिखा होगा, ये वाला लाइन को एक बार पढ़िएगा आप, ठीक है। मैं इसको मार्क कर रहा हूँ। यहाँ लिखा गया है, लिखा गया है करके कि question for review, click on the mark of review next button, if answer is selected for a question that is marked for review that answer will be considered in the evaluation. इसका, इसका मतलब यही है दोस्तों कि अगर आपने किसी क्वेश्चन को मार्क ऑफ द रिव्यू में टिक किया हुआ है कि क्वेश्चन को आप बाद में सॉल्व करेंगे, ठीक है, लेकिन अगर आपने उस क्वेश्चन का कुछ आंसर भी टिक करके रखा है उस क्वेश्चन में, भले उसको आपने सबमिट नहीं किया, अगर आपने उस क्वेश्चन के ऑप्शन को टिक करके रखा हुआ है कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन जो है मैंने बी टिक करके रखा हुआ है, तो अगर आप उसको सेव भी नहीं करते हैं उस क्वेश्चन को, फिर भी वो क्वेश्चन आपके इवैल्यूएशन में काउंट होगा। यानी कि अगर वो क्वेश्चन आपका सही होता है तो उसके आपको नंबर दिए जाएंगे। इफ़ अगर क्वेश्चन आपका वो रॉन्ग हो जाता है तो आपके उसमें जो है क्वेश्चन के जो है नंबर वो निगेटिव कर दिए जाएंगे, यानी कि माइनस मार्किंग कर दिया जाएगा आपका। तो ध्यान देंगे, अगर किसी क्वेश्चन को आप मार्क फॉर रिव्यू में टिक करते हैं तो उसको अच्छे से देख लें, अगर आपको उसका आंसर पता है तो उसको आप सेट करके टिक कर दें, अन्यथा उसको आप बिल्कुल भी टिक ना करें, उसके ऑप्शन में टिक ना करें, ठीक है। यहाँ पे जो लिखा गया क्वेश्चन में that answer will be considered, answer will be considered for the evaluation, अगर आपने आंसर टिक किया हुआ है, ठीक है। तो इस बात का ध्यान बिल्कुल रखेंगे आप लोग। तो यही इंपॉर्टेंट अपडेट था। अच्छा लगा हो तो वीडियो सबके साथ शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, धन्यवाद।